इस वीडियो में बात करेंगे cma foundation December 22 admit card के बारे में। दिसंबर 22 का ही एग्जाम जनवरी 23 में हो रहा है। आईसीएमएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आकर स्टूडेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करके उसके बाद एग्जामिनेशन वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। साइड में आपको एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखोगे सिर्फ और सिर्फ CMA इंटरमीडिएट और CMA फाइनल का एडमिट कार्ड को रिलीज किया गया है। cma foundation का अभी तक एडमिट कार्ड को रिलीज नहीं किया गया है। कुछ cma foundation का स्टूडेंट कंटिन्यूअस पूछ रहे थे कि क्या cma foundation का भी एडमिट कार्ड को रिलीज किया गया। एक बार फिर से बोले, अभी तक रिलीज नहीं किया गया है cma foundation का एडमिट कार्ड को। जैसे ही एडमिट कार्ड आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले अपडेट कर देगा। तो जो लोग भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। जैसे कि आप लोगों को पता है 13 जनवरी 2023 को आप लोगों का सारा पेपर का एक ही दिन में एग्जाम हो जाएगा cma foundation December 22 का। आप लोग ये एग्जाम में लैपटॉप, डेस्कटॉप, मोबाइल फ़ोन इन सब चीज़ों से अपीयर कर सकते हो। घर बैठे इस एग्जाम में आप लोगों को अपीयर करना है। चारों पेपर एमसीक्यू पैटर्न से पूछा जाएगा, इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, किसी भी पेपर में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। अगर आपको इसके रिलेटेड cma foundation से रिलेटेड कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। वैसे जनरली तौर पे 10 से 15 दिन पहले आप लोगों का एडमिट कार्ड को रिलीज कर दिया जाता है आईसीएमएआई के द्वारा। इस हिसाब से बात किया जाए तो आप लोगों का एडमिट कार्ड 2 से 4 जनवरी के आसपास रिलीज किया जा सकता है। और हाँ, जैसे ही एडमिट कार्ड को रिलीज किया जाएगा ये चैनल आपको सबसे पहले अपडेट कर देगा। जब आप लोग CMA इंटरमीडिएट में जाओगे, CMA इंटरमीडिएट से लेकर के सारा अपडेट और ANNOUNCEMENT, साथ में रजिस्ट्रेशन कैसे करना, एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, इस चैनल पे अपडेट आएगा। आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।